उत्तरपदेश लखिमपुर खीरी की कोटवाली नेम गाउं शेत्र के ग्राम लोका निवासी किसान की कनपटी पत तमंचार रखा हजारों की कीमत की भैस लूट ले गए अग्याद बदमाशों के खिलाफ पीडित ने कोटवाली में मामला दर्स कराया इस घटना के बाद शेत्र के पश्चुपालकों में भाय का महुल बना हुआ है कोटवाली नीम गाउं के ग्राम लोका निवासी किसान राम खिलावन के घर के पास बने अहाते बंदी भैस को बीटी राथ कुछ अग्याद शेसस्त्र बदमाश पिकप में लाद कर ले जाते दिखे इसे बीच पीडित के बड़े भाई प्रहलाद को जानकारी हो गई शोर सुन कर पीडित वास पास के रहने वाले ग्रामिन मौके पर आ गए अपने आपको ग्रामिनों की बीच खिरता देख पिकप पर भैस लाद रहे बदमाशों ने प्रहलाद की कनपटी पर तमन्च लगा दिया तथशोर मचाने पर जान से मानने की धमकी देते हुए भैस लेकर मौके से फरार हो गए पीडित ने बताया कि लूटी गई भैस की कीमत करीब साथ हजार रुपे है घटना के तुरंद बाद ही पीडित ने हंड्रेट डायल पुलिस को फोन कर सूशना दी पीडित का आरुपे की सूशना देने के बाद करीब एक घंटे बाद पुलिस मौकी पर पहुची थी अगर पुलिस समय रहते आ जाती तो शायद उसकी भैस के साथ साथ बदमाशों को भी पुलिस पकर सकती थी सुबह होने पर पीडित ने थाने पर मामला अग्याद बदमाचों के किलाफ दर्स कराते हुए कारवाई की मांग की है वही बीती रात हुई घटना के बाद शीत्र के पशुपालकों में भाय का माहुल बना हुआ है तो जो यहां से भैंस छोर के ले गए तो हम देखा तो फिर यह उसको पकड़ के दे आया तो पीछे आया तो हम मच्छाणी में ते निकले तो निकले के टोंकाव से कौन आदिमी क्या है भाग गया अवम यह धर आये तब हलादरी भाई देखा नहीं है फिर क्या हो भाग ग क्या हुआ है आपके साथ पूरी घटना बताओ पूरी घटना हुआ कि भाई चोरी हुए है चोरी हुए है फिर उसके बाद में क्या हुआ पूरी घटना बताओ कैसे क्या हुआ है यहां से रखदाया मैंने वहां पर मेरे गाड़ी में द्लात ने देखा और मैंने तब जट्टा तब धर से टात बेखाया बंदूग दिखा दिया बंदूग दिखा करके भाइस लाद करने के गंटे बाद पहुंची पुलिस अप्लीकेशन दी है अपने क्या कही रही है पुलिस पुलिस करें जो चार दिन राध देखे लो तो जान देबाद दाएंगे इंटियार करो